मीरा वाम और वाशमु दोम दोरगी पद्पिशिक ये गोस्ती मेगो कानल स्वागत है देखे और सीखे दा नीटिंग चैनल में असे फिर से एक सौल लेका है बहुत ही खुबसा तो बहुत ही प्यारी सौल है यह देखते हैं आप इसे बनाना शूरू कर देंगे इतनी प्यारी सौल है यह ठीक है तो इसके लिए जम क्रोशिया नंबर लेंगी यह मेरी 10 नंबर्स लाई है सब इसे पूछते की किस तरह से बनाए ब्रस बनाए खिया यह मेरी एक ब्रस दी जाए ते द है यह सबसे पहले यहां पर गांट लगाने की बार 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 गांट लगाने की अब यह जो धागा इसे फोल्ड करते हुए इसे इस तरह से ले लेंगे, आब यहाँ पर हम चेन बनाएंगे 1, 2 और यह 3, 3 चेन बनाने के वाद इस रिंग के अंदर डालेंगे और डबल क्रोस से बनाएंगे, तो यह जो चेन है इसे भी हम डबल क्रोस से काउंट करेंगे, अ अब बनाएंगे अब 1, 2 और यह 3 चेन, फिर से यहाँ पर डालेंगे, दो डबल क्रोस यह बनाएंगे, एक डबल क्रोस यह, दो डबल क्रोस यह, एक जेन, फिर से यहाँ पर दो डबल क्रोस यह, एक जेन, फिर से यहाँ पर दो डबल क्रोस यह, एक जेन, फिर से यहाँ प इसके बाद यहां पर डालेंगे और फिर से एक डबल करो से बना लेंगे तो फुछ इस तरह बनकर आएगी यानी यहां पर है आपको दो डबल क्रोज से एक चेन दूटबल से, फिर तीट चेन, फिर दूटबल क्रोसे हैं, फिर एक डबल क्रोसे और करना है, यहाँ पर हो गई, यह पहली राउन हमारी कम्पलिट हुई, सेकन्ड राउन के लिए फाइब चेन लेना है यानि पांच चेन एक, दो, तीन, चार और ये पांच इधर पलटना है आपको पलटने के बाद देखें तुरसे पर धागा लेंगे इसकी बीच में डालेंगे और यहां पर हम एक डबल क्रोसे है दो डबल क्रोसे है यह हमारी बॉर्डर लाइन है दो डबल क्रोसे है फिर एक चेन फिर सेसी चेन पे दो डबल क्रोसे है बॉर्डर लाइन आपको इसी तरह से गंप्लीट करना है मोरते वे 5 चेन लेना है इसके बाद 2 double cross 1 चेन 統ड़ पर एस कोई भी बिना धागा लिए इसके अंदर बीच में आ जाएंगे जहाँ मनें तीन चेन लिया अब यहाँ पर आपको डबल क्रॉसया बनाना है एक डबल क्रॉसया एक दो-तीन चेन अब यहाँ इस double crochet के बीच में जो खाली जगह है यहाँ पर आपको डालना इस तरह से धागा खीचते वे लाना है अब यह जो हमने तीन चेन बनाई थी इस चेन से इस धागे को निकाल देंगे ठीक है फिर से crochet धागा लेंगे और यहाँ पर हम double crochet बनाएंगे एक double crochet फिर उपर जाते हैं एक दो और यह तीन चेन इसके बाद फिर यह जो double crochet इसकी बीच में ठीक है चेन पीने डालना है बीच फिर इस तरह से slip करते हैं निकाल देना है दो हो गई फिर इस रंग के अंदर डालेंगे double crochet बनाएंगे फिर एक दो तीन चेन लेंगे फिर से हम यहाँ पर इस तरह से लेंगे धागा खीषते विलाएंगे और इस चेन से निकाल देना इस तरह से तीन हो गई तो यह इसी तरह से करते हैं हमें 6 बनाने चीक है चार हो जाएगी एक दो तीन ठीक है इससे बीच में से जगा बनाएंगे यहां से धागा खीछते लाना और इस चेंज से निकाल देना इस तरह से हमारी चार बन गए फिर से क्रोशेट पर धागा लेंगे यहां पर बनाएंगे ठीक है वास यह दो ही लाइन के डिजाइन है बहुत ही प्यारी और खुल से सॉल बन के आती है यह लग डबल क्रोशे बना हो घिर एक दो तीन चेंग इसके बीच में डालेंगे और यहां से सिल पकरते बहुत निकाल लेंगे क्रोशे पर धागा ल 무reng फिरसे लीए देखिय एक चैन और दो डबलकुलसी जो एक चैन वाली स्पैस है यहाँ पर हमेका processes तो आप चाहें तो आपकी मर्जी साइट में जो बार्डर मैंने बनाया यहाँ नहीं स sachते हैं यहाँ तीन डबलकुलस यह 2 चैन तीन दबलकुलसी भी दे की पांच एक देन्च चार और यह 5 यानि नरि बना लिया पलट नवा अब को फिर से बॉडर लायन कंप्रेट करेंगे दो डबल खल से हो गई यह दूसरी डबल खल से हैं फिर से एक चैन परीट करेंगे एक डबल यह दूसरी double close है और दिखेंड के इस तरह से बनीगे तब यहां पर धागे को लंबा करना ठीक है Solomon Nauts बनाना आपको इस तरह से धागे को लंबा करेंगे इस तरह से खीचेंगे इसके बीच में से डालना आपको फंदे का एक फंदा करना एक बार हो गया फिर जागे को लंबा की चाहिए ठीक है इसको आपको इतना बनाना है कि आधा इंच तक इसकी लंबाई होनी चाहिए ठीक है फिर ऐसे लिए और दौफंदो खान एक फंदग कर दिये अब देखें यहां पे जो हमने 6 डिजाइन बनाए थे एक दो तीन चार प यह जो अमारी चौफी वाली जह है इसमें डालेंगे और यहां पर सिंगल क्रेशा के साथ इसे जाइंट कर लेंगे यानि दोनों साथ हमें दो दो छोड़ देना है जैसे एक और दो छोड़ा हमें तीसरे में जोइंट किया फिर तीन चेर बनाते ही चायाथ Shirin में जोयंट किया फिर एक और दो छोड़ देनेगे अब यही design सेम इधर बनाएंगे गया दागक खीचे ऐसे लेना है इसकी बीच में से डाले इससे बंद करना है फिर धागलंबक खीचे इसकी बीच में से नीकालेंगे और इससे बंद करेंगे ठीक, फिर सब हम यहाँ पे borderline complete करेंगे तो borderline complete कर लेती हैं फिर दिखाती हूं आगए अब देखें इधार आगए हैं ठीक है जब ये design बन जाने के बाद हमें borderline complete के अब 5 चेन ले लिए पांच चेन लेने के बाद फिर समया पे borderline complete करेंगे 2 double crochet एक chain और 2 double crochet पहले बनाएंगे ये 2 हो गई फिर 1 chain फिर से 2 double crochet एक और ये 2 अब देखें किस तरह से बनेगी ये जब design है अब यहां पर बनेगी ठीक है किस तरह से वह दिखाती हूं आपको अब crochet पर धागा लेंगे अब यह जो हमने दो knots लगाए है इसकी बीच में जो जगाए देखें ठीक है यहां पर crochet डालना है और यहां से धागा खिचते वे उपर लाना है अब यहां पर हम डबल crochet बनाएंगे अब बनाएंगे एक दो तीन चे इस रिंग के अंदर यहां पर डालेंगे इस जो double crochet है इसकी बीच में से ऐसे डालना है और यह जो हमने तीन चे रणा है यहां से निकाल देंगे तो एक हो गई double crochet हमारी इसी तरह से आपको 6 बनाने जैसे मैंने पहली बार बता है फिर लेंगे 1,2,3 ठीक है इसकी बीच में जगा बनाएंगे crochet यहां पर ड ग्रोसे डालना है और इस chain से निकाल देना है इस तरह से मारे पास 3 हो गई 3 double crochet है अब आ जाता है चौथी double crochet पर फिर लेंगे एक, दो, तीन chain इस तरह से करना है बीच में डालना है यह हो गई 1,2,3,4 double crochet है फिर से लेंगे यह हो गई पांच में डबल क्रोस है यानि 5 डबल क्रोस है फिर से लेंगे 3 चेन 1 2 3 ठीक है इसकी बीच में डालेंगे धागा खीचते वे लाना है इस तरह से 5 हो गई फिर से एक बार लेंगे एक, दो, ती ऐसा लिया यहाँ पे जॉइन करेंगे और इस तरह से निकाल देंगे तिहांपे हमारे यह डिजैन 6 बन क्या है फिर से देख लेते हैं एक, दो, ती, चार, पांच और ये छे, छे बन जानी के बाद देखिए, यहां पे जो हमने तीन चेन में आते जाइंट के बाद था इस जगह पे लेंगे और सिंगल क्रोशे के साथ इसे हमें जाइंट कर देना इस तरह से, एक डिजाइन नीचे आई, अब उपर दो आईगी अब यही डिजाइन से, फिर हमें धागा लेते वे, इसके बीच में आजाना है, क्रोशे पर दागा ले, अब इसके बीच में फिर से आजाएंगे, यहां दो देखिए, ऐसे लिए धागा को खीचा, यहां पे एक डबल क्रोशे हैं, फिर से लेंगे chain, एक, दो, और यह ती यहां बाद करेंगे यहां पर बार्डर लाइन करने कग दिजाइन बनाई है अब देखें यह दिजाइन बनाने के वाद कि बार्डर लैन भाल एक हम लिए निसमय इंती वाद हम ने बार्डर लाइन फिर एक बार्डर लींब ना लेते हैं दो डवल स्था एक चैन और डू प्र और डी जबम्होवाई ढ। आप आफ जो है यह है बना है झॉक्स है कि आoral इप 2014 में हमने यह बना वाली discussions अ प्र Jasya से लेंगे इस धागे को पकड़े हए रखें ऐसे लेना है फिर इस धागे की बीच में हिस्ट से डालना है चाहिए हिए न्यक्त कर देंगी अर्दी यहां पर छे डिजाइन बनी वी एक दो तीन चार पाँच चे तो एक और दो को किचन अब देंगे इसके बीच में डालेंगे इस तरह से निकाल देंगे फिर सब्सकती के लाख देना ठीक है पर 1 और 2 को skip कर देना यानी छोड़ देना है तीसरी वाली पर हम इस तरह से सिंगल क्यों से एक साथ जाइंट करेंगे फिर लेंगे एक दो और ये तीन चेन तीन चेन लेने के बाद ये जो हमारी चौथ ही नमबर की डिजाइन ही यानी फोर्थ नमबर की इसमें में सिंगल क्यों से एक साथ जाइंट करना है फिर धागे को लंबर खीचे हैं इस तरह से लेना है और इसके बीच में डालना है बांधना है फिर धागा खीचेंगे इसके बाद दो अब तीन बनेगे ठीक है तो एक बार और दिखा देती ताकि आपको समझ में आ जाए और आप आसानी से से बना सेकें अगर आज की वीडियो आप सब को थोड़ी से भी अच्छे लगते तब प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दें चैनल में पहली बार है तो चैनल क आप सेयर भी कर सकती है तो यह देखें इस तरह से हो गया एक बड़ और बता देती है एक दो पीन चार और यह पांच हमने बनाया कुरसे पर धागा लिए बाडर लाइन को फिर से हम कम्प्लीट करेंगे कि एक डबल क्रोसे हैं दूसरी डबल क्रोसे है एक चैन और फिर से राउंड में बनाएं यह दिजाइन फिर से अब आपके यहां पर आजाएगे तो यह वान टू यह थ्री यह फो यह फाइब यह फाइब यह शिक्स राउंड चल रही है ठीक है क्रोसे पर धागा ले लें अब यह दो डिजाइन जो हमारी नॉट लगी हुए इसकी बीच मे फिर से बनाएंगे इस तरह से करते ही हमें चेर डीजाइन बनाना है इस तरह से डवल गुरूरु स ही जो हमारी जोह प्रीचा नियुग्ट दीन चैन आपके इस तरह से इस 묶ू तरह से बन करते वी जाएगे पिर एक तो तीन इसके बीच में लेंगे ज़ाइंट करना है फिर लेंगे इसके बीच में डालेंगे एक तो तीन टीक है ऐसे लिए फिर से ज़ाइन किया है तो कितनी होगे वान टू प्रीपोर फाइप एक और बनाना है, total हमें 6 बनाना है, 1, 2, 3, फिर से इसे बड़ा सा side करेंगे, और यहाँ पर डालते बना लेंगे, अब देखें कैसा करना है, यहते होगे, अब देखें जो में 3 chain का बनाया थे gap जो है, यहाँ पर इस तरह से डालना है, और single crochet के साथ joint करेंगे, यहाँ पर यह design यहाँ पर बनाएंगे, इसके बड़ डिजाइन बनाने के फिर से हम borderline बना लेंगे, तो इसी तरह से करते हैं, हमारी यह design बढ़ती भी जाएगी, बहुत ही प्यारी खुबसद से, आप अपने मन पसंद color से बनाएंगे, थोड़ी से हलकी color में बनाएंगे तो ज्यादा ख लगा देंगे, आप वहाँ पीसे जाके देख सकते हैं कि बड़ा बनने के बाद यह कैसे लगेगे, तुमीद करते हूं कि आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, समझाने का तरीका अच्छा लगा होगा, तो प्लीस वीडियो को लाइक कर देंगे, तो मिलते हैं क्यू है हुआ थो अच्छे मजद का वीडियो को लाइक कर देंगे, ओक वादियो आप से कर दिए कर दो आप से कर दों देख साने कर दोंदोरियो